अधनिय सभापती जी, आपने वक्ताओं के लिए काफी सिमाय बांदी है, मेरी कोशिश रहेगी उन सिमाओं का पालन करते विए अपनी भावनाओं का विवक्त करो बश्य हमारे हम तो है हैं, जा रहे हैं साथी, लेकि जैसे बंगाली में कहते हैं, आमी आश्ची, या गुजराती में कहते हैं, आव जो, come again, वैसे कहते हैं तो बाई बाय लेकिन कहते हैं, come again, तो एक प्रकारत है हम तो यह ही चाहेंगे, come again, ताकि जैसा सभावती जी ने कहा कि इतने इतने अनुभाव दिन के साथ जुड़े हुए हैं, पाटम, चाटम, तइंटम, इतने समाई से, या एक बहुत बड़ी मात्रा में, अनुभाव का संपूठ हमारे सभी महानुभाव के पास है, और कभी-कभी ज्यान से ज़्यादा अनुभाव की ताकत होती है, अकडिमिक नालेज की कभी-कभी बहुत सीमाय होती है, उस सेमिनार में काम आता है, लेकिन अनुभाव से जो प्राप्त हुआ होता है, उसमें समस्याओं के समाधान के लिए सरल उपाय होते हैं, उसमें नयापन के लिए अनुभव का मिश्रण होने के कारण गलतिया कम से कम होती है और इस अर्थ में अनुभव का अपना एक बहुत बड़ा महत्व होता है और जब ऐसे अनुभवी साथी सदन से जाते हैं तो बहुत बड़ी कमी सदन को होती है राष्ट को होती है आने वाली पीडियों के लिए जो दिर्णे होने वाले है उसमें कुछ कमी रहे जाती है और इसलिए जब अनुभवी लोग जाते हैं उनके लिए हम बहुत कहा जाएगा लेकिन जब अनुभवी नहीं यहां है तक जो है उनकी जिम्मेबारी जरा और बढ़ जाती है वो जो अनुभव की गाता यहां छोड़ के गए हैं जो बाकी यहां रहने वाले हैं उनको उसको आगे बढ़ाना होती है और जब वो आगे बढ़ाते हैं तो सदन की ताकत को कभी कमी महसूस नहीं होती है और मुझे विश्वास है कि आप जो साथी आज बिदाय लेने वाले हैं उनसे हम जो सभी सिखे हैं आज हम भी संकल्ब करें उसमें से जो भी उत्तम है जो स्रेश्ट हैं उसको हम आगे बढ़ाने में इस सदन की पवित्र जगा का जरूर हम उप्योग करेंगे और ताकि दे हम इस चार दिवारों के बीच में बिताते हैं हिंदुस्तान के हर कोने की भावना वो का यहां प्रतिमिम अभीव्यक्ति वेदना उमंग सब कुछ यहां पर एक प्रभा बहता रहता है और उस प्रभा को हम भी अनुभाव करते रहते हैं लेकिन कभी हमको लगता हुआ कि मैंने इस सदन में बहुत कुछ कॉंटिब्यूट किया बहुत सचा ही है लेकिन साथ साथ इस सदन ने भी हमारे जीवन में बहुत कुछ कॉंटिब्यूट किया हम सदन को दे करके जाते हैं उसे ज्यादा सदन से ले करके जाते हैं क्योंकि भारत की विवित्यताओं से भरी हुई, सामाजिक व्यवस्ताओं से, अनेक प्रकार के उताव चड़ावाली व्यवस्ताओं से निकली हुई चीजे, उसको हम प्रती दिन अनुभव करते हैं सरदन में, और इसलिए माज यही कहूँगा, कि भले हम इन चार दिवारों से निकल रहे हैं लेकिन इस अनुभव को राश के सरवत्तम हित के लिए चारों दिशाओं में ले जाएं चारों दिवारों में पाया हुआ चारों दिशाओं में ले जाएं यह हम सब का संकल्प रहे और हमारी ये भी कोशिस है कि सदन में अपने कालखंड में जो महतोपून चीज़े हमने कॉंट्रिबूट की है जिसने देश को शेप दिया देश की दिशा को मोड़ा है मैं चाहूंगा उन समृतियों को आप कहीं न कहीं शब्दबर्द करें कहीं कहीं लिखें ताकि कभी ने कभी वो आने वाली पीडियों को रेफरेंस के रुप में काम आएगी कहीं पर भी हम बैठे हो यहां हो यहां हो लेकिन हर एक ने अपने तरीके से कुछन कुछ ऐसा कॉट्रिबूशन किया होगा जिसने देश को दिशा दिने में बहुत बड़ी भूमिक आदा की इसको अगर हम संग्रहित करेंगे मैं समझता हूँ कि ऐसा मुल्यवान खाजाना हमारे पास काम आएगा जो आने वाले लोगों के लिए काम आ सकता है यानि एक इंस्टिटूशलाइज व्यवस्ता के तहट उसका उप्योग हो सकता उसी प्रकार से मैं ये भी चाहूंगा ये आज़ादी का अमरत महुत सवर है आज़ादी के 75 साल हुई है हमारे महापुरुशों ने देश के लिए बहुत कुछ दिया अब देनी की जिम्मवारी हमारी है हम यहाँ से उस भाव को ले करके क्योंकि अब थोड़ा समय जादा होगा हमारे पास जब यहाँ से जा रहे हैं तो सभापते जी का बंधन भी नहीं होगा तो आप बड़े खुले मद से एक बड़े मंच पर जा करके आज हादी के अमर्त महुसरों इस महामूले परव को माध्यम बना करके आने वाली पीडियों को कैसे प्रेवित कर सकते हैं उसमें अगर आपका योगदान रहेगा मैं समयता हूँ बेश को बहुत बड़े ताकत मिलेगी बहुत बड़ा लाब मिलेगा मैं सभी साथियों को मैं इंडिविजिल उलेख नहीं कर रहा हूँ अब पती जी ने कहा है कि व्यक्तिगर मिले तो कहेजे ना तो मैं व्यक्तिगर जुरू कोशिश करूँगा आप सबको अपने अच्छे-च्छी बाते बताऊंगा आपकी जो अच्छी बाते हैं उसको बैद जुरू नोटिस करता हूँ मैं फिर एक बार आप सबको बहुत बहुत शुक्त कामना है देता हूँ धनिवाद